C-Reactive Protein CRP यह आपका लिवर बनाता है लिवर CRP का जो लेवल होता है CRP again वो inflammation ही बताता है अगर लेवल जादा है तो बॉडी में inflammation होगी जैसे ESR भी inflammation Erythrocyte, Sedimentation Rate भी inflammation बताता है CRP भी inflammation बनाता है लेकिन CRP एक group of protein है जिसको हम कहते हैं acute phase reactants Acute phase reactants, they basically go up तो बढ़ते है reaction as a reaction to response to inflammation तो बॉडी में कभी चोट लगे infection आए कोई एक्चुल सिर्फ allergy हो तो बढ़ जाएगा अब इस acute phase reaction का जो जिससे बढ़ते हैं जो reactants होते हैं उसको बहुते है cytokines यह cytokines वह चीज है जो बॉडी के अंदर inflammation करते हैं यह protein आपके WBC आपके white blood cell आपके लिंफोसाइट लिंफोसाइट जो के बॉडी के प्रोटेक्टिव सेल से वह प्रेड्यूस करते हैं राइट cytokines और इसको टेस्ट करने के बाद में आपको पता चलेगा कि आपके CRP हाई है कोई inflammatory disease है मालो टेस्ट हो रहा है पहले तो चर्व क्यों करेंगे test कर जाता है अगर बडी में कोई की जारी बडी में मानलीजेव आई-प कर रही यह चाहिछ जाता है मालो कर रही है वह देखने के लिए मान लो कोई डिजीज को प्रोग्रेशन आर्थाइटिस को कम करने के लिए दिमारी दवाई दी है और देखना है कि वह काम कर रही है और तो इन चीजों के लिए बिल्कुल जैसे यह सार के लिए होता है लो सी आरपी लेवल मतलब क्या होता है ल लो हाई CRP का मतलब inflammation लेकिन लो CRP का मतलब यह नहीं हो सकता कि inflammation नहीं है और लेकिन more sensitive CRP test को जैसे मैंने बताया था HSCRP high sensitivity CRP कहा जाता है यह आपके heart के attack या heart disease होने के risk को भी बताता है CRP की value lab to lab vary करती है तो आपको देखना पड़ेगा आपकी value आपके lab के अनुसार नॉर्मल है या नहीं राइट low levels का मतलब अगर आ रहा है तो slightly आपके CRP low levels का as such कोई जाधा indication नहीं है लेकिन high levels अगर आ रहा है हाई आ रहा है तो पहले नॉर्मल पकड़ लीजे एज के साथ CRP बढ़ता है उमर के साथ CRP बढ़ता है और female gender में थोड़ा CRP हाया सकता है नॉर्मली फीमल में में। में या प्रेगनेंसी के दोरान CRP बढ़ सकता है और हाट की बीमारी में CRP बढ़ सकता है जिसको गर हाट में ब्लॉके जो वैस्कुलर कार्डियोवैस्कुलर वैस्किलर इंफ्लमेशन ओख ऑन के नसों में प्रॉब्लम हो इन सब में आपको अगर CRP के बेसिस पे American Heart Association ने ये भी बुला है कि आपको हाट के रिस्क में डाला जा सकता अगर आपका CRP you are you are at low risk of developing heart disease अगर आपका CRP is less than 1.0 mg per liter 1 mg per liter से नीचे है तो you are at low risk average risk है आपको heart disease, cardiovascular disease होने का अगर वो 1 से लेके 3 mg per liter तक है high risk है CRP का अगर heart disease होने का अगर आपका CRP 3 से जादा 3 mg per liter अब ये मैंने mg per liter है कई values अलग भी per deciliter पे दे सकते हैं तो you have to correlate that ठीक है normal values भी आपके lab to lab vary करेंगे फिर से बता रहा हूँ इसलिए आपको अपने डॉक्टर से बात करनी कि आपकी values कैसी है यह CRP अगर abnormal आता है positive आता है बढ़ा हूँ आता है that means inflammation है body में बहुत सी conditions में inflammation होता है cancer connective tissue disorder heart attack in you know actual infection हो जाए inflammatory bowel disease lupus pneumonia arthritis rheumatoid arthritis rheumatic fever tuberculosis etc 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 right यह बहुत थारी ओर लिस्ट इसमें आ सकते हैं positive CRP आपका pregnancy के half of the pregnancy में मिल जाएगा और birth control लेने वाले को मिल जाएगा almost बिल्कुल जैसे ERC ESR में हमने discuss किया था और रिस्क अगर आपका CRP बड़ा हुआ है और CRP का test करवा रहे हैं तो heart के risk के बारे में आपको ध्यान रखना है तो आपके risk factors आपकी diabetes आपका motapa आपकी smoking आपकी lifestyle आपकी sleep आपका stress आपका blood pressure heart rate इन सब को आपको balance रखना पड़ेगा डारू, alcohol, smoking बन करना तो अपना risk manage करिये CRP test करवा ये CRP test ESR test के साथ जाधा तर होता है करा सकें तो HS high sensitivity CRP is better than that all right so this is the information I have about CRP hope that is helpful to you thank you so much for watching this channel doctor education love you all if you have any questions write it down